मेरठ लोकसभा चुनाव पर सबकी नजरें टिकी हैं कि मेरठ में क्या कमल खिलेगा, क्या साइकिल दौड़ती हुई रफ्तार से आगे निकल जाएगी या हाथी चिंघाड़ता हुआ आगे बढ़ेगा। क्या चुनाव चल रहा है? चूंकि आज चुनावी शोर थम जाएगा, अब तक चुनाव कितना बदला, BJP का चुनाव कितना बदला, इसी पर हम बात कर लेते हैं BJP के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और राज्यसभा सांसद डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी से। डॉक्टर साहब, चुनाव कहां पहुंचा है BJP का? सबकी नजरें टिकी हैं, हाई प्रोफाइल सीट है मेरठ।
मेरठ हापुड़ लोकसभा का चुनाव दैवीय शक्ति बनाम आसुरी शक्ति चुनाव लड़ा जा रहा है और दैवीय शक्तियों की विजय हमेशा हुई है, ये इतिहास साक्षी है।
आज दैवीय शक्ति बनाम जो आप कह रहे हैं कि क्या मतलब, थोड़ा सा समझना चाहूंगा।
हमारे विरुद्ध जो लोग चुनाव लड़ रहे हैं, इन्होंने भगवान राम के अस्तित्व को नकारा था, इन्होंने राम सेतु के अस्तित्व को नकारा था। इसलिए जो इस भारत में राम को स्वीकार ना करे, राम सेतु जैसे ऐतिहासिक तथ्य को अस्वीकार करे, तो वो आसुरी शक्ति स्वाभाविक हो जाएगा। और हम भगवान राम को मानने वाले लोग, राम हमारे ही कार्यकाल में अपने गर्भगृह में विराजे हैं, और तो हम ऐतिहासिक विश्व प्रसिद्ध रामायण सीरियल में राम का किरदार निभाने वाले आदरणीय अरुण गोविल जी को लेकर चुनाव के मैदान में आए हैं। इसलिए स्वाभाविक प्रक्रिया है कि चुनाव आसुरी शक्ति बनाम दैवीय शक्ति है, और हम दैवीय शक्ति हम जीतेंगे।
आप जीतेंगे। रावण की ससुराल में चुनाव है, विपक्ष का भी तो जो मतलब समाजवादी पार्टी की हो या बसपा की हो, वो भी तो मजबूत दावा कर रहे हैं।
नहीं, इतिहास साक्षी है कि ये मेरठ महाराष्ट्र इसका नाम था और ये मंदोदरी का महका था, रावण की ससुराल है। लेकिन मैंने कहा कि चुनाव है दैवीय शक्ति बनाम आसुरी शक्ति। इतिहास साक्षी है कि हमेशा दैवीय शक्तियों की विजय हुई है, आसुरी शक्तियों की हार हुई है। राम के अस्तित्व को नकारने वाले, आसुरी शक्तियों को के किरदार निभाने वाले लोगों की हार होनी निश्चित है, उसमें कोई दो राय नहीं है।
ऐसा क्या लगता है आपको जो कह रहे हैं कि कोई है ही नहीं? वैसे सेकंड नंबर पर कौन लगता है?
नहीं, सेकंड, थर्ड और फोर्थ कहने से कोई लाभ नहीं है। बहुत बड़े मार्जिन के साथ इसकी जीत निश्चित होनी है। लेकिन विषय केवल उतना ही है कि आदरणीय मोदी जी, आदरणीय योगी जी के कार्यकाल में जो एक अच्छा दृश्य इस देश की जनता के सामने प्रस्तुत किया है, वही दृश्य मेरठ में प्रस्तुत हुआ है। इसलिए मेरठ की जनता आदरणीय मोदी जी और योगी जी को वोट देगी। एक बात और कहना चाहता हूं, मैं अगर आसुरी शक्ति कह रहा हूं तो समाजवादी पार्टी के कार्यकाल में मां, बहन, बहू, बेटियां सुरक्षित नहीं थी।
आदरणीय योगी जी के आने के बाद आज रात को 12 बजे भी प्रदेश में माँ बहन बहू बेटी सुरक्षित कहीं भी जाकर आ सकती है। इसलिए हम दैवीय शक्ति हैं और वो आसुरी शक्ति हैं। और जब समाजवादी पार्टी के कार्यकाल में किसी बहन और बेटी के साथ कोई घटना होती थी, या तो समाजवादी पार्टी के नेताओं का संरक्षण होता था या उनके किसी व्यक्ति के द्वारा किया किया गया घटनाक्रम होता था। इसलिए ये चुनाव दैवीय शक्ति बनाम आसुरी शक्ति है, दैवीय शक्तियों की विजय होगी, ये हमारा कहना है।
अभी एक सेना का भी जिक्र कर रहे थे,
सेना तो देखिए दोनों तरफ सेना है, हमारी देवीय सेना है, उनकी आसुरी सेना है। और भले रावण के ससुराल में भी अगर चुनाव हो रहा तो रावण भी हारे थे, राम जीते थे। यहाँ भी राम का किरदार निभाने वाले अरुण गोविल जी की जीत सुनिश्चित है। और माँ बहन बहू बेटियों के साथ सीता हरण जैसी घटना करने वाले समाजवादी पार्टी हो, विपक्षी दल हो, इन इनकी हार निश्चित है।
इनके है। समाजवादी पार्टी की अगर मैं बात कर लेता हूं कि जो निकाय चुनाव में समाजवादी पार्टी का कुनबा बिखरा हुआ था वो अब एकजुट है। रफीक अंसारी हैं, शाहिद मंजूर हैं, सुनीता वर्मा के साथ मंच पे नजर आ रहे हैं, ज्यादा जगह जगह जाके पूरी मजबूती से चुनाव लड़ा रहे हैं। आपको नहीं लगता कि आपके लिए चुनौती है चौथी बार कमल खिलाना?
आदरणीय akhilesh yadav जी जिस दिन मेरठ में आए थे उस दिन ये मंच पर थे। स्वाभाविक है, जब कमांडर आए हैं तो सेनापति आए हैं तो फिर सिपाहियों का भी मंच पर होना जरूरी था। रहे, औपचारिकता पूरी हुई है। चुनाव कैसा लड़ा रहे हैं ये मैं भी जानता हूं और आप भी जानते हैं।
कोई दिक्कत नहीं है?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं। दैवीय शक्तियों की विजय होगी। भगवान राम का किरदार निभाने वाले अरुण गोविल जी जीत कर लोकसभा में जाएंगे, मेरठ की जनता की सेवा करेंगे, मेरठ में रहकर करेंगे, ये भी बात मैं गारंटी से कहने को तैयार हूं।
आपको लगता है वो मेरठ ही रहेंगे जो चर्चा है?
निश्चित निश्चित रहेंगे। ये लक्ष्मीकांत वाजपेयी का अगर विश्वास मेरठ की जनता को हो तो मैं दावे से कह रहा हूं।
लक्ष्मीकांत वाजपेयी को भी मैं देख रहा हूं पूरी ताकत झोंक रहे हैं, हर गली हर कूचे गांव में हर उस पर नजर आ रहे हैं।
मैं हूं मोदी का परिवार, मैं हूं मोदी, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता। मेरा काम केवल इतना है कि हर हालत में आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के और राष्ट्रीय नेतृत्व का जो आदेश हो उसके लिए काम करना और उनके निर्देश का पालन करना और भाजपा के प्रत्याशी को जिताकर लोकसभा में भेजना। मैं अपने कर्तव्य का पालन कर रहा हूं जो मुझे करना चाहिए।
एक बात मुझे बताइए, मोदी की गारंटी आपको लगता है इतनी मजबूत है, सबसे मुकाबला कर पाएगी?
निश्चित तौर पर आज तक कोई ऐसा प्रधानमंत्री नहीं हुआ जिसने अपनी वचनबद्धता की बात को बार बार दोहराया हो। चौदह से उन्नीस और उन्नीस से चौबीस तक का इतिहास साक्षी है। आदरणीय मोदी जी ने जो कहा वो पूरा किया है, वही वचनबद्धता है जनता के संबंध में। आज भी आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने जो चौबीस के लोक कल्याण संकल्प पत्र में कहा है वो पूरा करेंगे। और ये पहले प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने शपथ लेने के बाद पहले सौ दिन में क्या काम करना, ये भी एजेंडा तय है, अधिकारियों को निर्देशित भी कर रखा है और इस आत्मविश्वास के साथ उन्होंने काम किया है कि तीसरी बार भी प्रधानमंत्री मैं बनूंगा। आज तक मैंने किसी प्रधानमंत्री को इतना आश्वस्त होते हुए नहीं देखा है। आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार तीसरे कार्यकाल में यानी दो हज़ार उनतीस तक देश की जनता को वो शासन देगी। ग्यारह से पांचवें पर अर्थव्यवस्था लाए हैं, पांचवें से तीसरे पर लाएंगे और तीसरे पर लाएंगे तो विकास के लिए कितना धनराशि उपलब्ध होगी, ये ग्यारह से पांच पर आने के बाद जो उपलब्ध है उसके अनुपात में जनता को विश्वास करना है।
डॉक्टर साहब, एक मैं आखिरी सवाल मेरा आपसे ये है, ऐसा क्या बड़ा मुद्दा आप मेरठ के लिए मानते हैं जो बड़ी चीजें आपने करी है?
नहीं, मेरठ के लिए तो देखिए आदरणीय मोदी जी ने बिना किसी के मांगे आरआरटीएस दी, देश में पहली आरआरटीएस है, मेट्रो दी है, एक्सप्रेस हाईवे दिया है। पहले दिल्ली जाने का मतलब तीन घंटा, आज एक्सप्रेस वे पर चढ़ने के बाद रिंग रोड पर उतरना चालीस मिनट। अब हमको अपने मेरठ में समय लगता है, उस समय को दूर कर, उस समय को भी कम करने के लिए हमने मन बनाया है कि हम मेरठ में गति बढ़े भीतर, इसके लिए भी फ्लाईओवरों का शहर मेरठ बने, इसके लिए भी ईमानदारी से प्रयास करेंगे।
शाहिद मंजूर और रफीक अंसारी, उनका कहना है कि इस बार बदलाव करके दिखाएंगे कि साइकिल कितनी मजबूती से दौड़ेगी, इस बार जीत हमारी होगी, इस दावे में कितना दम।
भगवान राम का जब अग्निबाण चलेगा तो साइकिल कितनी तेज चलेगी जनता को पता है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और राज्यसभा सांसद डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी हैं। मेरठ में चौथी बार भी कमल खिलेगा इस बात का दावा कर रहे हैं, विपक्ष पर हमलावर नजर आ रहे हैं। अब देखना यह होगा कि जब यहां पर वोटिंग होगी तब जनता किसको अपना समर्थन देती है। और यहां रावण की ससुराल में जो ये चुनाव है इस पर सबकी नजरें टिकी हैं कि आखिर चुनाव कौन जीतेगा। चूंकि रामायण में राम का किरदार निभाने वाले अरुण गोविल मैदान में है, साइकिल पर साइकिल से सुनीता वर्मा मैदान में है और बसपा से देवव्रत त्यागी, यानी मुकाबला बेहद दिलचस्प है, बेहद कड़ा है, लेकिन होना क्या है ये जनता तय करेगी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।